लो गाइज आप लोग कैसे हो उमीद करता हूँ आप लोग ठीक होंगे आपको बता ही है उली आ रही है तो ली कि आप सबको डेर सारी सुपकाम ना है तो गाइज आज हम करने वाले एक अलग एक्सपेरिमेंट है तो आज हमारे पास है एक ये स्काइशोट सिंगर रांड और वारा रांड वाला हमारे पास है तो आज इनके अंदर हम कलर फील करके देखेंगे कि किस तरह इनका साउंड होगा क्या चैंजिंग होगी और जो कलर है वो क्या उपर जाके फील होंगे कहां तक कलर जाएंगे तो गाइज अभी हमारा रांड करें शिर स्काइब करें इसके बाद चलाएंगे यहां पे पूरा बड़के उसके बाद इसको चलाएंगे और इसको देखे ही तोड़ा की स्का क्या होगा गिया तो गाइज जी यह हमारे पास एक 12 राम उसका ही सोट है जिसके अंदर आप देख सकते हैं हमने अलग-अलग पांचे कलर्स फील की हैं और अब इसको हम चलाएंगे उसके बाद देखेंगे इसका जो वोई से इसके इसके इंदर कोई चैन्ज होगा जो कलर सोंगे वो किस तरह फील होगे तो गाइज अब हम इसको करके देखेंगे अब चैन्णस करणा बाद खेखेंगे लुबडोर आप अनक सर्फ लेता हूई झाल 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 तो गाइज जो 12 राउंड वाला था उसे हमने जला दिया आपने देखा वो कलर्स काफी मज़ेदार दिखे और गाइज इसके अंदर एक भी नहीं और जो कलर्स है उनका तो बाइस पता ही नहीं चला कहा चले गए है आपे थोड़े से एक एक ही कलर है न वो भी रहे है तो गा इसका तो हमने कर दिया बूरा हाल अभी यह एक राउंड बाला है इसके अंदर पी हम एना यह काफी बड़ा है इसके प्ले तो इसके अंदर पूरा कलर फीड करेंगे और इसका जो मज़ए नहीं अलग होगा तो अभी गाइस इसकी बाट लगाएंगे हम इसको आपने उप these are the dangerous groups that we're dealing with now तो भाई साब यह जो दोनों कान है यह थोड़े-थोड़े ही बच्चे क्योंकि वह आना उपर तो चला यह नहीं निच्चे ही भम हो गया तो आप देख सकते हैं यहां पर इसके पूरे पूरे चिथड़े उड़ गए हैं तो गाईज यह थोड़ा सा अलग हो गया और यह देखे गाईज जोगपर वाला पार्क था वो तो पहले ही फट गया जो मारा मैं था जो स्काइशोट वो निच्चे ही चल गया गया गाईज इसका आप कोई काम नहीं है तो गाईज आई होप आपको यह जो एक्सपेरिमेंट था एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट है जो कि य को स्काइशोट के अंदर फिल किया जाए तो यह हमने आपके लिए जो हमारी तरफ से यह पैश्टी करके देखा तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई पसंद आई तो लाइक करना अगर आप चैनल पर नहीं हो तो सब्स्क्राइब करना काईज हम आपके लिए ऐसे ऐस से एक्सपरिमेंट्स ला ती रहेंगे